लेकिन अगर उनसे यह पूछ लिया जाए कि इंडेक्शन का मतलब क्या होता है प्रोपर तो उस टाइम जो है वो नहीं बता पाता है तो आज के इस वीडियो के बाद आपको इंडेक्शन के बारे में इंडेक्शन मोटर क्या होता है और सिंक्रोनेज मोटर क्या होता है इन सभी टॉपिक के बारे में आपको बताऊंगा तो गाईस बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले बात करते हैं सेख्रोंटाइब देनी का मतलब क्या होता है। फिर मैं आपको बताता हूं इंडक्शन मोयच्जर और सिंक्रोंट्रों मोटर के बारें हैं। यह इंडक्शन का हेंदी मतलब जब मैंने देखा तो उस बचाह मुझे मिला प्रेORUN अब मैं आपको थोड़ा सा simple language मैं आपको पताता हूँ जैसे कि आप सभी लोग को पता है कि हम लोग जो motor यूज करते हैं इंडस्ट्रीज में उस motor के एक field winding होता है और field winding में जब हम लोग supply देते हैं तो उस field winding में जब हम रोटेटिंग magnetic field बनता है और वोग rotating magnetic field जब हमारे rotor के साथ align होता है तब हमारा rotor जो है आगे घूमना यानि कि move करना start करता है तो guys मैंने अभी आपको जो बताया ये rotor जो है magnetic field के वज़ा से जो है घूम रहा है यानि कि rotor में हम लोग पहले से कोई supply नहीं दे रहे हैं ये rotor घूमनी का जो reaction है ये इसके field winding के action के वज़ा से हो रहा है तो एक बात आपको याद रखना है अगर किसी भी जगा कोई भी action होता है और उसके reaction अगर दूसरे में प्रभाब डालता है और वो अगर उस time run करना start करता है तो उसे जो है हम लोग induction कहते हैं तो motor के case में भी हमें ये देखने को मिलता है कि हमारा motor के जो field winding होता है उस field winding में हम लोग three phase supply देते हैं तो उस जगह में rotating magnetic field बनता है और वो rotating magnetic field जब हमारे rotor के साथ align होता है तो हमारा rotor आगे move करना start करता है तो कएस में आसा करता हूं कि आपको समझ में आ 1974 का मतलब क्या होता है मैं आपको बताता है connection motor asynchronous motor जो है क्या है तो आप आप असे इक बात आदा है याद नहीं कर remove universe और और की आपको बताता हूं यानि कि rotation per minute वो जो है यानि कि 2800 तो आपको एक बात याद रखना है कि हमारा rotor है वो कभी भी 2800 में नहीं घुमेगा वो हो सकता है 2750 में घुमेगा या फिर 2760 में घुमता है कि वो कभी भी अपने जो है rated RPM पे नहीं घुमता है अब आपके मन में ये सवाल उठा हुआ कि वो rated RPM पे क्यों नहीं घुमता है तो अगर मैं इस पर बात करूँगा तो ये वीडियो जो है बहुत लंबा हो जाएगा अगर आपको इस से related एक वीडियो चाहिए तो प्लीज कमेंट बॉक्स में बताईए तो गाईज अगर आपसे इंटर्वी में पुछता है कि induction motor को asynchronous motor क्यों कहा जाता है तो आपको बस simple language में ये बताना है कि हमारा जो induction motor होता है उसका जो rated RPM होता है कभी भी वो अपने rated RPM पे रर नहीं करती है जिसके बजासे ये induction motor को asynchronous motor कहा जाता है और अब अगर मैं बात करूँ कि synchronous motor के वारे में तो ये जो synchronous motor है ये synchronous motor पे जो rated RPM रहता है ये अपने rated RPM पे ही गुमता है तो आपको मैं समझा पाया आखिर ये induction motor, asynchronous motor और synchronous motor से related जो भी doubts आपके थे तो guys अगर आपको मेरे बताने का technique पसंद आ रहा है और अगर आप एक industries में job कर रहें तो आप मेरे इस channel के साथ जूड़ जाएए आपको बहुत सारे ऐसे practical जो मेरा खुद का experience है मैं जो है आप सबी लोग से जेर करता हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को एक like कर दीजे और चैनल पर नए है तो प्लीज चैनल को subscribe कर दीजे ताकि आने वाली मेरे जो भी electrical engineering से related videos है उसकी update आपके तक सबसे पहले पहुँच जाए तो guys मिलते हैं next video में तब तक अपना ध्यान रखिए